IndiaUiux के design and development news में आपका स्वागत है। सबसे पहली न्यूज़ है Figma AI की चोरी की। Figma AI का एक फीचर है मेक डिज़ाइन। जब Figma AI को बोला गया कि वेदर ऐप का डिज़ाइन करके बताओ, तो फिग्मा ने ये वाला वेदर ऐप का यूआई बनाया। अब ये बिल्कुल जो है एप्पल के वेदर ऐप की कॉपी है। बार बार ट्राई किया गया फिग्मा में, हर बार Figma AI ने यही वाला एप्पल वेदर का ही यूआई बनाकर दिखाया। अगर ऐसा होगा तो एप्पल फिग्मा पर केस कर सकता है। तो फिग्मा के फाउंडर और सीईओ है डायलन फील्ड ने कहा है कि Figma AI जो है वो ना ही फिग्मा के यूजर्स के डिज़ाइन को रेफर करता है और ना ही वो किसी एग्जिस्टिंग मोबाइल ऐप के डिज़ाइन को रेफर करता है। बट वो ये भी मानते हैं कि Figma AI की जो वेरिएबिलिटी है एआई को समझने की और रिजल्ट लेने की, वो अभी थोड़ी सी कमज़ोर है, इसीलिए वो किसी भी एग्जिस्टिंग ऐप को कॉपी करके डिज़ाइन बना रहा है। इसी वजह से फिग्मा ने फ़िलहाल के लिए मेक डिज़ाइन को बंद कर दिया है, ताकि वो जांच कर सके कि भाई इनका एआई सिस्टम सही तरीके से काम कर सके और फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम ना हो। अगली न्यूज़ है जॉब्स को लेके। UI UX design के जॉब मार्केट में थोड़ा सा रेज हुआ है। जहां मई के महीने में UX का जॉब मार्केट न्यूट्रल था, वहीं जून के महीने में इसे थोड़ा सा इंक्रीज देखा गया है। पर क्या आप बता सकते हो किस रोल में ज़्यादा हायरिंग हुई है? ये है UX रिसर्च। UX रिसर्च के फील्ड में बहुत ज़्यादा हायरिंग हुई है, फिर चाहे वो यूएसए हो, यूके हो, गल्फ हो या इंडिया हो, हर कंट्री में UX रिसर्चर की थोड़ी डिमांड बढ़ी है और हायरिंग भी हो रही है। वैसे कहा जा रहा है कि आने वाले वक्त में UI UX डिज़ाइनर के दूसरे रोल में भी रिक्वायरमेंट बढ़ेगी, पर अभी देखा जा रहा है कि टेक कंपनीज में अभी भी ले ऑफ हो रहे हैं और ज़्यादातर डिज़ाइन और डेवलपमेंट फील्ड में ही हो रहे हैं। तो लेट्स सी ये कब तक चलता है, बट हमें तैयार रहना है। जब मैंने UX रिसर्चर की बात की तो सच में उनकी डिमांड है, क्योंकि उसी से रिलेटेड हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है। एडोबे ढूंढ रहा है जेनरेटिव एआई रिसर्चर को, वो भी अलग-अलग फील्ड में, जैसे कि एचसीआई फील्ड जो हमारा फील्ड है और UX रिसर्च फील्ड। इस फील्ड के लिए एडोबे को जेनरेटिव एआई रिसर्चर चाहिए। इसके साथ ही computer vision, NLP, generation image, multi model processing, इस फील्ड के लिए भी एडोबे को एआई रिसर्चर चाहिए। हमें तो फोकस करना है जेनरेटिव एचसीआई रिसर्चर पर, जो डिज़ाइन और प्रोटोटाइप करेगा एआई के नए प्रोडक्ट्स को। मैं तो कह रहा हूँ ये बहुत ही अमेजिंग अपॉर्चुनिटी है और मैं भी इस फील्ड को बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर कर रहा हूँ, क्योंकि यही फ्यूचर है। अगर आप अपना फ्यूचर अगले 10 सालों के लिए सिक्योर करना चाहते हैं तो इसी तरह के जॉब्स पर फोकस करना होगा। मैं आपको किसी भी तरह से असिस्ट कर सकता हूँ तो मुझे डेफिनेटली बताइए। अगर आप एडोबे के इस जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हो और अगर आप एक्सपीरियंस नहीं हो तो आपको कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर या मैथमेटिक्स में होना चाहिए, या फिर अगर आप एक्सपीरियंस हो तो आपको कम से कम 5 से 7 साल का UX रिसर्च का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब जाके आपको ये जॉब मिलेगी। अगर आपको लगता है कि आप यहाँ फिट हो सकते हो तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हो।
अगली न्यूज़ है गूगल से। गूगल ने अपने मटीरियल वेब कंपोनेंट यानी MWC प्रोजेक्ट को बंद कर दिया है और इसके Developers को दूसरे कामों में लगा दिया है। ये न्यूज़ आपके लिए इसीलिए भी है क्योंकि हो सकता है फ्यूचर में आप किसी MWC प्रोजेक्ट पर काम करें जहाँ पे फिग्मा के डिज़ाइन की ज़रूरत होगी। कुछ समय पहले ही MWC टीम ने बताया कि अब वो सिर्फ मेंटेनेंस मोड में रहेगा, यानी इसमें कोई नया फीचर या अपडेट नहीं आएगा। जो लोग नहीं जानते MWC क्या है, तो ये एक लाइब्रेरी था जिसमें dialog box, list, menu, sliders, ये सारी चीज़ें होती हैं जिन्हें Developers अपने website के लिए यूज़ करते हैं, जैसे कि हमारा यूआई किट होता है या डिज़ाइन सिस्टम होता है या उसी तरीके का था। अगली न्यूज़ है एडोबे के कॉम्पिटिटर्स एफिनिटी से। एफिनिटी अपने यूज़र्स को छः महीने के लिए फ्री ट्रायल दे रहा है। अगर आप फोटो एडिटिंग, ग्राफिक डिज़ाइनिंग या पेज लेआउट का काम करते हैं तो आपके लिए ये अच्छी न्यूज़ है। एफिनिटी कंपनी अपने तीनों पॉपुलर सॉफ्टवेयर फोटो, डिज़ाइनर और पब्लिशर को फ्री ट्रायल दे रही है। ये ट्रायल पूरी तरीके से फ्री है, आपको सिर्फ साइन अप करना है बस। उसके बाद आप उसको छः महीने के लिए अच्छे से यूज़ कर सकते हो। एफिनिटी जो है वो एडोबे का कॉम्पिटिटर है और उनका सॉफ्टवेयर जो है जैसे कि एफिनिटी फोटो, ये एडोबे के फोटोशॉप जैसा है, एफिनिटी डिज़ाइनर जो इलस्ट्रेटर के जैसा है और एफिनिटी पब्लिशर जो इन डिज़ाइन जैसा है। बहुत ही सिमिलर सॉफ्टवेयर है। मेरी टीम भी एफिनिटी यूज़ करती है और ये अमेजिंग सॉफ्टवेयर है, बहुत ही ईजी आप इसमें काम कर सकते हो। ये सारे सॉफ्टवेयर विंडोज़ के लिए, मैक और आईपैड पे भी चलते हैं। सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेना नहीं पड़ता। अगर आपको उसको खरीदना है तो एक बार आपने खरीद लिया, उसके बाद पैसे देने की ज़रूरत ही नहीं है। पर मैं तो कहता हूँ कि ये छः महीने के लिए अगर फ्री है तो इसका यूज़ डेफिनेटली कीजिए। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो दोस्तों, डिज़ाइन फील्ड में ज़्यादा न्यूज़ नहीं आते, इसीलिए कम ही न्यूज़ होते हैं। ऐसे ही डिज़ाइन और development news के बारे में अगर आपको अपडेट रखना है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट्स में बताइए कि आपको और किस तरह के वीडियोस देखने हैं। तब तक के लिए दोस्तों, गुड बाय।